यूँ तो दुनिया भर में हजारो समाद सेवक सेविकाएं काम कर रही हैं या कर रही हैं मगर उन में सब बहुत से ऐसे हैं जिन्होंने समाज के लिए बहुत कुछ किया है मगर वो लाइम लाइट में नहीं आ पाते लोग उनके बारे में नहीं जानते ऐसी ही एक समाद सेवी का आज हमारे साथ है मीरा रोड भाहिंदर की मीना अगरवाल जी मीना अगरवाल जी आपने आज तक जितनी भी समाद सेवा की है उससे आपको क्या लगता है कि कितने लोगों के जीवन में परिवर्तन आया कितने लोगों का जीवन सुधर गया काई बहुत सारे NGO से जुड़ी गई human rights से भी जुड़ी हुई हूँ और समाजिक संस्थाएं हैं जिनसे में आल लेडी जुड़ी हूँ और जबी मुझे कोई ऐसी महिला ने कॉंटेक्ट किया कि उसको कोई मदद की जरूवत है तो मैंने मेरे लेड़ पे जो बेस से बेस्ट हो सका मैंने मदद की और जो मेरे बस में नहीं था तो जो नगर सेवक है, नगर सेविका है या राजनीत है, या ओफिसर क्लास लोग है जहां से वो मदद मिल सकती थी मैंने बहाँ एप्रोच किया और वो मदद उन महिलाओं तक पहुचाई और ऐसी बहुत सारी समस्याओं का मैंने समाधान किया जो कभी एक महिला को मैसूस होता था कि वो अकेली है और उसको कोई हेल्प चाहिए उस हेल्प के लिए मैंने थोड़ा सा हाथ बढ़ाया और मैं उसमें हमेशा सफल रही तो ऐसे बहुत सारी अंगनित मैलाएं हैं जिनको मैंने मदद किया है और इसके लिए मैंने कभी कोई चर्चा नहीं थी मुझे हमेशा ये मन में तसलीक मिली कि मैं किसी को मदद कर सकी और मेरे मदद के हाथ जो आगे बढ़े लेकिन समस्याएं अगर सोच के इंसान रुख जाए तो वो कैसे आगे बढ़ेगा जब किसी रास्ते पे आप चलते हैं तो उसमें कंकड आते हैं तो उन चंद कंकडों की वज़े से इंसान रास्ता नहीं बदल सकता यहीं सोचता है कि वो कंकड बचा के निकल जाए या कंकड को हटा दे उस रास्ते से और आगे बढ़े बस मेरी इसी सोचने मुझे हमेंसा आगे बढ़ाया इंकरेज किया अगर कोई छोटे मोटे कंकड मेरी रास्ते में आये तो मैंने उनको साइट किया या मैं मुझे लगा कि मैं नहीं हटा सकती तो मैं उससे रास्ता बचा के निकल गई लेकिन मैंने अपने सफर को हमेशा तैय किया जैसा कि आपने बताया कि आप बहुत से सोशल संस्थाय सबसे जुड़ी हुई है तो आपको कभी किसी MLA या पॉलिटिकल पार्टी का सपोर्ट मिला ये सब सही काम करने के लिए मैंने एक राजनीतिक एंगल से कभी सोचा नहीं बढ़ मुझे जब कोई भी काम पढ़ता है या किसी दुसरे काम के लिए जाती हूँ तो मदद के लिए मुझे कहीं से इंकार नहीं हुआ जो मदद चाहिए थी हमेशा मुझे मिल गई तो इस वक्त आप कितने NGO से जुड़ी हुई है या कितने समाजिक संस्थाओं से जुड़ी हुई है काफी हैं जिसमें बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ करन्यादान है और मेरी खुद की एक संस्था है आस्तित जिसको मैं अभी आगे बढ़ाऊंगी और आस्ता हम काफी हमारी महलाओं के ग्रूप है कुछ भक्ती भाव के ग्रूप भी है जहां में जुड़ी हुई हों जो हम धर्म कर्म के साथ में समाजिक कारवी करते हैं और भगवान का भी सोचते हैं कि किसी भगवान देपता को जो हम देखते हैं वो संकर हो या विश्नु हो तो संकर के जीवन में पार होती थी, तो वो सक्ती की जरुवती, विश्नु के जीवन में लक्षमी है, तो वो सक्ती बनके पूर्ती करती है, तो वो पिरणना भी मुझी मिलती है कि नारी की सक्ती हर जगे पूरुस के साथ जहां कदम मिलाती है और बहां सब हलताएं आगे द् हमारे अल्यरीटि एक पेज है Facebook पे जिसमें आप जुर सकते हैं अगर हमसे जुड़ना चाहे menoraman, किसी की इक्षा है, हमारे साथ काम करने की जुड़ने की तो हमारे पेज को Like करें हैं, हमारे पेज पे हमको come to come to come सकते हैं या आपकी कोई इसी जरूरत या आपका ऐसा कोई काम जो हम कर सके जिसमें हमारी मदद लगती हो हम आपको कोई मदद कर सके तो हमारी Facebook पे आप जोईन हो सकते मिना अगरवाल जी बहुत बहुत धन्यवाद